इसे ऐसे कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं 9 जुलाई 2023 विश्वास की घोशना मैं घोशना करता हूँ कि मैं विशेश, असाधरन और अलोकिक हूँ मैं घोशना करता हूँ अप्रत्याशित आशिर्वाद यहां और अब मेरे रास्ते में है मैं केवल इसे प्रयाप्त से अधिक होने से आगे बढ़ता हूँ इश्वर ने मेरे लिए अलोकिक द्वार खोल दिये हैं उन्होंने उचित व्यक्तियों से मेरे बारे में बात की है मैं अफिसियों तीन बीस को अपने जीवन के पक्ष में और व्रदी से अधिक बहुतायत से परे उपर और उपर से देखता हूँ यह मेरी गोशना है दिव्वे स्वास्त की सुईकारोती इश्वर की महिमा मेरे भौतिक शरीर में स्पष्ट है मेरे शरीर के हर हिस्से में होकर गुजर रही है इसलिए मैं हर दुर्बलता, निर्बलता या कमजोरी से चुटकारा पा रहा हूँ यह मेरे परिवार, नौकरी, व्यवसाय और मेरे जीवन के सभी शित्रों में देखा जा सकता है येशु के नाम पर, आमेन, मेरे पास वही होगा जो मैं कहूंगा येशु के नाम में, योहन 14.13 मैं मजबूत हूँ, मैं स्वस्थ हूँ, मैं धन्य हूँ, मैं धनी हूँ, मैं शक्ति शाली हूँ, मैं अभिशिक्त हूँ, मैं स्वतंत्र हूँ, मैं इश्वर का प्रिय हूँ मैं इश्वर और मानो जाती का क्रपा पात्र हूँ मैं वही बोलता हूँ जो मैं देखना चाहता हूँ न की जो मैं देखता हूँ मैं एक अनमोल बीज हूँ मैं अपने इश्वर के घर में अच्छी जमीन पर लगाया गया हूँ मैं अपने प्रभु के दर्बार में ताड के पेड की तरह फलता फूलता हूँ मैं हर मौसम में प्रचुर मात्रा में फलुत्पन करता हूँ मैं प्रभु में रस और हरे रंग से भरा हुआ हूँ और बुढ़ापे में भी मैं ताजा और फलता फूलता रहूँगा मेरा पता मुर्जाता नहीं है और जो कुछ भी मैं करता हूँ वे येशु के नाम में सम्रिध होता है चीजे हमेशा मेरे लिए येशु के नाम में काम कर रही है मैं मसी येशु में हर आध्यात्मिक आशिरवात का प्राप्त करता हूँ मैं एक आत्मा हूँ मेरी आत्मा में एक अंतर्मन है, मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक भौतिक शरीर में रहते हैं, मेरी आत्मा मेरे अंतर्मन को निर्देश देती है, मेरा अंतर्मन सुनता है, प्राप्त करता है, और मेरे शरीर को निर्देश देता है, और मेरा शरीर पालन करता है येश्यू के नाम में मैं अपने शरीर से बोलता हूँ इश्वर का अविनाशी जीवन मेरे जीवन में हमेशा स्पष्ट और व्यक्त होता है मैं अपने शरीर के हर विवरण के लिए जीवन बोलता हूँ मैं अपने मनोभाव से बात करता हूँ परिपून बनो मसी के मनुभाव की तरह और मैं तुम्हें परमेश्वर के वच्चन से संद्रेकेत होने की आग्या देता हूँ मैं अपने सनायों और नसों से जीवन बोलता हूँ मैं अपनी मास पेश्यों सनायों बंधन को ताकत बोलता हूँ मैं अपने दिल से जीवन शक्ती बोलता हूँ मैं अपने फेफडों और उत्तकों से सामानने वेंटिलेशन और परफ्यूजन उनुपाद बनाये रखने के लिए बात करता हूँ मैं अपने किडनी, लीवर और अगनाश्य को पूंटा बोलता हूँ मेरे खूं की हर कोशिका में जीवन है मेरी हड्या, जोड, काटेलेज, संरेखित, मजबूत और द्रड है मेरे पूरे उपरी और निचलेंग उतकश रूप से कारे करते हैं मेरी आखियं सपश्ट रूप से और पूरी तरीके से देखती हैं और मेरे कान काम करते हैं बहतरीन मेरी त्वच्चा एक नवजाच शिश्वर ईश्वर की सुन्दर्ता की तरह चिकनी और स्वस्थ है मेरे बालों के रोम कस गए है मैं अपने बालों को इस्तिर रहने की आग्या देता हूं और जहां व्रद्दी की अवशक्ता होती है मैं अपने रोम में विकास छोड़ता हूं मेरे दात, मसूडे, जबडे की हड़ियां और तंत्री का और रक्त की आपूर्ती सभी स्वस्त मजबूतर परिपून है मेरे सभी हार्मोन और नियूरो केमिकल ट्रांस्मीटर एक दूसरे के साथ पूर्ण सामन जस्य में है और अपने कारियों को सामान्य रोप से निश्पादित कर रहे है मेरा पाचन तंत्र निगले गए सभी खाद्य प्रदार्तों को पचाने आउशोशित करने और आत्मसाद करने में सक्षम है और चयापच्य अक्षिष्ट उत्पाद नियमित रूप से उत्सर्जित होते हैं मैं खाने, तकनीक, मीडिया, शिथिलता, गपशब, आलस्य, अधिक नींद, सुस्ती और बाद देखारी-खरीदारी में सभी प्रकार के वैसनों जैसे शराब, निकोटीन, ड्रक्स, दियुधातुमान, अत्यदिक भोग को कैद करता हूँ और मसी की आज्याकारिता में लेता हूँ जैसा येशु, वैसा ही मैं इश्वन ने जो कुछ भी बनाया है, वह मेरे लिए जीवन और जंगाई है इसलिए खादे प्रदार्तों, धूल, चानवरों, आदे अलर्जी का मुझे पर कोई अधिकार नहीं है इश्वन ने मुझे इन सारी चीजों पर अधिकार दिया है मेरा प्रजननत अंत्र प्रयाप्त मात्रा में और अच्छी गती शीलता वाले शुक्रानों का उतपादन और जमा कर रहा है मेरा प्रजनन तंत्र समय परंडे की कोशिकाओं का उत्पादन कर रहा है जनम तक भृून की रक्षा और पोशन कर रहा है मेरे शरीर का हर अंग हर कोशिका पूंता में कारे करता है जिसके लिए ईश्वर ने से कारे करने के लिए बनाया है और मैं मेरे शरीर में किसी भी प्रकार की खराबी और विक्रती को येशु के नाम पर मना करता हूं आमेन, मेरा संपूर मानव शरीर रजना विज्ञान, चया पचे और शरीर क्रिया विज्ञान, मसी एश्यू में परिपूर्ण है, महिमा, हालेलुया, आमेन पिता ईश्वर मुझे प्यार करते हैं, मुझे पता है कि मैं जानता हूँ, पुत्र ईश्वर मुझे प्यार करते हैं, मुझे पता है, मैं जानता हूँ, पवित्र आत्मा ईश्वर मुझे प्यार करता है, मैं जानता हूँ, कि मैं जानता हूँ, शलोम